टैली में invoice के ऊपर बैंक डिटेल को किस तरह से प्रिंट करना है, इसके बारे में हम इस वीडियो में समझेंगे। क्योंकि बहुत सारे व्यूअर्स के कमेंट आ रहे थे कि सर हमारे invoice में बैंक डिटेल प्रिंट नहीं हो रही हैं, ऑप्शन हमने एनेबल कर दिया लेकिन तब भी प्रिंट नहीं हो रही हैं। तो यहाँ पे मैं आपको इसके बारे में बताता हूँ। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Tallytechnical चैनल पर। तो दोस्तों, अगर आपने चैनल को Subscribe नहीं किया है तो चैनल को Subscribe कर दीजिए, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा। तो इसके लिए आपने क्या करना है, सबसे पहले गेटवे ऑफ टैली में जाना है, मतलब कंपनी लॉगिन करनी है। कंपनी लॉगिन करने के बाद आप गेटवे ऑफ टैली में पहुंच जाते हैं। तो यहाँ पे आपने जाना है ऑल्टर में, और ऑल्टर में जाने के बाद आपने जाना है वाउचर टाइप में, और यहाँ पे आपने वाउचर टाइप चूज कर लेना है। अगर आपकी अलग-अलग बिल बुक बनी है, जैसे सेल्स में आपने अलग-अलग बना रखे हैं, सेंट्रल के लिए अलग, लोकल के लिए अलग, या बहुत सारे लोग क्या करते हैं अपनी बिल बुक को अलग-अलग बनाते हैं। और अगर आपकी एक ही है तो, तो फिर कोई दिक्कत नहीं है। तो आपने पर्टिकुलर उस वाउचर टाइप पे जाना है जो आपने बना रखा है, जिसमें आप प्रिंट, जिसमें कि प्रिंट नहीं हो पा रहा है। जैसे कि यहाँ पे हमारा एक ही वाउचर टाइप है सेल्स, तो सेल्स में जाने के बाद इसमें हमने एंटर किया तो यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलता है डिफ़ॉल्ट बैंक। तो इसको आपने डिफ़ॉल्ट बैंक को चूज कर लेना है, मतलब जिसकी, जिस बैंक की डिटेल्स को आप प्रिंट करना चाहते हैं उस बैंक को आपने यहाँ पे चूज कर देना है। तो यहाँ पे आपका लेजर आ रहा है, जो आपका बैंक का लेजर बना होगा, मतलब जिस लेजर को आपने बैंक के अंडर में टैग किया होगा वही यहाँ पे चूज होके आता है, वही यहाँ पे लिस्ट होता है। तो जो बैंक की डिटेल्स हैं आपने इस लेजर में प्रॉपरली आपने सेट करके रखनी है। अगर आपको बैंक का लेजर क्रिएट करना नहीं आता तो मैं आई बटन में लिंक दे रहा हूँ, वहाँ से आप उस वीडियो तक पहुँच सकते हैं जिसमें कि मैंने बैंक के लेजर को किस तरह से प्रॉपर तरीके से आपने क्रिएट करना है उसके बारे में बताया है। तो यहाँ पे हम बैंक के लेजर को चूज कर लेंगे और उसके बाद हमने इसको सेव कर देना है। ठीक है, तो ये हमने सेव कर दिया। तो अब आपका बैंक, अब आपकी invoice में बैंक की डिटेल्स प्रिंट होने लग जाएंगी। तो जैसे हम एक invoice पे चलते हैं, ये हमारा invoice है, अब हम इसका प्रिंट लेते हैं। ठीक है, तो इसका प्रीव्यू देखते हैं और प्रीव्यू में देखिए ये हमारी जो बैंक डिटेल्स हैं ये हमारी यहाँ पे प्रिंट होनी स्टार्ट हो गई हैं। ठीक है, ये देखिए ये प्रिंट हो रही हैं। अब इसका दूसरा तरीका भी है, अगर आपने वाउचर टाइप में एनेबल नहीं किया तो उसके बाद आप यहाँ से भी कर सकते हैं, invoice में जाके भी कर सकते हैं। जैसे आप ऑल्ट पी करेंगे, करंट पे जाएंगे और यहाँ पे आप कॉन्फ़िगरेशन पे जाइए और यहाँ पे शो मोर कर दीजिए। यहाँ पे आप स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे बैंक का एक ऑप्शन आ जाएगा। तो मैं यहाँ पे टाइप कर देता हूँ बैंक। तो फर्स्ट ऑप्शन आ रहा है शो बैंक डिटेल, तो इसको आपने यस करना है, एंटर करके आपका यस हो जाएगा। यस करने के बाद में यहाँ पे आता है बैंक नेम, तो बैंक नेम में आपने अपने बैंक को चूज कर लेना है, जिस जो भी बैंक आप जो जिस भी बैंक की आप डिटेल प्रिंट करना चाहते हैं। तो ये आपका बैंक यहाँ पे चूज हो गया। ठीक है, तो इस तरह से आप इसको प्रिंट कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको समझ आ गया होगा और अब आपको दिक्कत नहीं आने वाली है बैंक को invoice में प्रिंट करने में, बैंक की डिटेल्स को invoice में प्रिंट करने में। तो अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर लीजिएगा और चैनल को Subscribe कर लीजिएगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।